जब भी साप और नेवले की लडाई होती है, तो हम एसा नेवला ही क्यों जीता है, ऐसा क्यों, तो इसके पीछे कई काड़ड है, पहला पॉइंट यह है कि जो नेवला होता है, वो बहुत ही चाइंट और फूलतीला होता है, सेकेंड पॉइंट यह है कि जो इसकी इसकीन होती वो बहुत ही मोटी होती है, तो अगर साप इसको काट भी लेता है तो उसका जहन इसके अंदर नहीं जा सकता है, तीसरा पॉइंट यह है कि अगर साप का जहन इसके अंदर घुसवी जाता है तो नेवले के पास एक ऐसी सकती होती है, जिसे इसी तिलिक वो लाइं डिस्पेक् झाल बता है